आप वस्ती सिंद आते हैं बे नजिराबाद शेयर नवापशा कहलाता है वहां पर आते हैं आप विजट करते हैं टूर करते हैं तो आप चाहते हैं कि अच्छा खाना मिले और रहने के लिए अच्छी लंच करते हैं डिनर करते हैं या पर एक फास्ट करते हैं आपको यह रेस्टोरेंट बड़ा सूट करता है जिसके साथ सुखे नवापशा शहर जो जिल्ला शहीद बेनजीर आबाद में सिंध के मरकज में वाके है आप जब भी विजट के लिए किसी शहर जाते हैं तो आपकी पिरारिटी होती है कि ऐसी जगा क्याम किया जाए जहां क्याम और ताम अच्छे से अच्छा हो आप गेस्ट हाउस या होट अच्छल ऐसा तलाश करते हैं जहां आप सुकून की नींद करें और जहां का खाना लजीज हो तो नवापशा में जीम खाना रेस्टोरेंट एंड गेस्ट हाउस का ही तसावर आता है इसलिए आज हम जीम खाना रेस्टोरेंट एंड गेस्ट हाउस को अपना मसकन जीमखाना रेस्टोरेंट एंड गेस्टाउस नवापशा की प्राइम लोकेशन पर है और जहां पर नवापशा की करीम रहती है सिविल लाइन का ये इलाका नवापशा का पुर्सकून महफूज और बहतरीन है जहां पर अफसर बिजनिसमेन और अच्छी रहाश और लजीज खानों के तलबगार आते हैं यहां पर केस्ट हाउस के क्यों इंतहाई को आपरेटिव हैं घर जे सामाहोल दस्तियाब होता है गेस्ट हाउस साफसुत्रा जहां पर स्टेंट बाई जरनेटर एर कंडिशन रूम, सीसी टीवी, कवर्ड कार पारकिंग, वाई फाई इंटरनेट, फूड एंड ड्रिंक, रेस्टोरेंट, टेबल सर्विस, 24 घंटे रूम सर्विस, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, फुल सर्विस लांडरी, सेल्फ लांडरी समेट, तमाम सहुलियाद जो एक गेस्ट हाउस में होनी चाहिएं, आपको मिलती हैं, फाई फिस्टार होटल जैसे सूट और लेक्जरी रूम जो नवाबशा में, सिर्फ जीम खाना रेस्टोरन गेस्ट हाउस में ही मिल सकते हैं, आप वस्ती सिंद आते हैं, बेन अजिर आपाद शेहर नवाबशा कहला वहां पर आते हैं, आप विजट करते हैं, टूर करते हैं, तो आप चाहते हैं कि उच्छा खाना मिले और रहने के लिए अच्छी लोकेशन पर गेस्ट आउस हो, जहां सुकून हो, आराम हो, मैं यहाँ पर मوجود हूँ, यह गेस्ट आउस का वेल डेकोरेट सूट है, मुकमल एर कंडिशन, कुशादा बातरूम, फिरिज, सोफे, मतलब कि हर वो चीज या हर वो सहूलत जो किसी सूट में होनी चाहिए, यहां पर मौजूद है, यह एक फाइव स्टार होटल से कम नहीं है, कराची हदराबाद के गेस्ट हाउस में विजट कर चुका हूँ, मगर नवाब शाह के इस जीम खाणा गेस्ट हाउस का जवाबी नहीं, मैंने यहां पर पुर्सकून रात गुजारी है, मुझे बहुत अच्छा लगा है यहां पर आकर, मैं दोस्तों को रेकमेंट करूँगा, कि वो जब भी नवाब शाह हैं, तो जीम खाना गेस्ट हाउस इनकी अवलियत होनी चाहिए, कि वो जड़े, कर दो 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 झान झाल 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 जीम खाना रेस्टोरेंट के रूम्स को बड़ी खूसूरती से डेकोरेट किया गया है और सबसे अच्छी बात है कि सफाई का खास ख्याल रखा गया है माहूल इंताही दोस्ताना है कोई शोर नहीं सुकून और आराम की नीद करते हैं आप आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके से तश्रीफ लाते हैं आप नवापशा में कोई गैस्टाउस या होटल तलाश करते हैं तो इससे अच्छा गैस्टाउस या होटल आपको मिल रहीं सकता जीम खाना रेस्टाउस इस हवाले सी भी बड़ा खुबसूरत है कि इसका सब्जाजार जहां पर शाम के बाद बार बी क्यू अच्छे अच्छे खाने कड़ाई और हर किसम क्या वो सवाद मिलता है जो आप चाहते है जीम खाना रेस्टाउरेंट के इस सब्जाजार को बड़े खुबसूरत पेंटिंग से समारा गया है ट्रक स्टाइल के पेंटिंग की गई है जो दीवारों पर आपको नज़र आती है जिस पे लिखा होता है सानू लुट के खा पर छट गे ना जा यानि वो चीजें जो आप सफर के दोरान ट्रकों पे पड़ते हैं न छेड मलगानू तो ये बड़ा खुबसूरत माहूल होता है आप बेठे होते हैं और बहुत अच्छा लगता है खर्चा साड़ा नकरे लोका दे तो जना आप ये एक खुबसूरत गेस्ट हाउस है जिसे आप अपने लिए और अपने दोस्तों के लिए खुबसूरत बाते हैं कर दोस्तों के लिए खुबसूरत बाते हैं कर दोस्तों के लिए खुबसूरत बाते हैं जब आप गेस्ट हाउस में रहते हैं तो आपकी खुबसूरत बाते हैं कि अच्छे अच्छे खाने मिलें नजर आती है जब आप रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल होते हैं तो पहतरीन आपको लोकेशन मिलती है जहां आप कुछ देर बेटते हैं इतनी प्यारी डेकोरेशन मैंने कम ही देखी है लेकिन नवाबशा के इस गेस्ट हाउस में असल में आपको वो माहूल देता है जो आप चाहते हैं तो ये खुबसूरत सा गेस्ट हाउस मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन इसका रेस्टोरेंट मुझे और भी अच्छा जिसकी सजावट जिसकी पैंटिंग यहां पहुँचकर मुझे ऐसा लगा के मैं खुबसूरत जगा पर मौजूद हूँ आप लंच करते हैं डिनर करते हैं या प्रेक फास्ट करते हैं आपको यह रेस्टोरेंट बड़ा सूट करता है जिसके साफ सुत्रेवाश रूम पहतरीन अमला और अच्छा स्टाब जो है आप से कॉपरेटिव भी है और इंतहाई मौबत करने वाला तो जनब यह गेस्ट हाउस ने सिर्फ अच्छा है बलके बहुत अच्छा है मेरा शोक रहा है मैं अच्छे खाने खाऊँ तो मैं अच्छे रेस्टोरेंट की तलाश करता हूँ मैं जिस भी शहर में जाता हूँ पहले दोस्तों से मश्वरा करता हूँ या Google सर्च करता हूँ कि इस शहर में कौन सा रेस्टोरेंट है जो मशहुर भी है और अच्छा भी जिसका जाइका लोगों को बहुत पसंद है और जब मैंने नवाबशा में एक रेस्टोरेंट ढूंडा तो मुझे जीम खाना रेस्टोरेंट मिला और मैं जीम खाना रेस्टोरेंट में जब आया मेरा तसावर आमसा था लेकिन जैसे ही मैं जीम खाना रेस्टोरेंट में पहुचा तो यकिन जाने में हैरान हो गया मैंने तो पहले खुबसूरत पेंटिंग्स देखी यहां कल्चर को भी प्रोमोट किया गया मुझे इस बात की खुशी हुई के कल्चर को प्रोमोट किया गया और माहूल इंतहाई जबर्दस्ट मेरी सोच में नहीं था कि नवाबशा में ऐसा गेस्ट हाउस या रेस्टोरेंट होगा जो बड़ा खुबसूरत होगा जनव आप रेस्टोरेंट में आते ही तब हैं जब आपको बूख लगी होती है और आप चाते हैं कि जल्दी जल्दी खाना आए आप खाएं और रवाना हो जाएं और यहां आकर आपको बड़ा सुकून मिलता है यहां की दीवारों को देखकर जहां पर खुबसूरत पेंटिंग है इसकी सजावट जबरदस्त है इसकी छचतों की सजावट लाइटिंग यह सब कुछ देखकर मुझे यकीन करें के बहुत खुशी हुए और मैं बड़ा हैरान हुआ कि इतना खुबसूरत गेस्टाउस और उसके साथ इतना प्यारा रेस्टोरेंट तो जनाब यह चीज़ें जो होती है यही चाहते हैं हम विजिटर जब गुमने आते हैं हमें रहाश अच्छी मिले और उसके साथ जहां हम खाना खाएं वो रेस्टोरेंट भी कमाल का हो तो यहां पर बार्बीक्यू और हर किसम का खाना जो आप खाना चाहते हैं वो मिल जाता है और सुबह सुबह आपके गेस्टाउस के रूम में आपको ब्रेकफास मिलता है नाच्टा मिलता है और अगर आप डिनर या लैंच अपने रूम में करना चाहते हैं तो वहाँ भी आपको मिल जाता है कि अपको मिल जाता है कि अपको मिल जाता है ये गेस्ट हाउस साफ सुत्रा है इसके देरो दीवार और मुकमल पिराएवी सी इसके अलावा गाड़ियों का भी शोर नहीं होता इस गेस्ट हाउस में आपको हर किस्ट का कमरा मिल जाता है वी आई पी, रेग्यूलर, डिलैक्स और सूट्ट जैसा आपका बजट होता है वैसा ही आपको रूम मिल जाता है वो भी एर कंडिशन आप खुबसूरत यादें यहां से लेकर जाएंगे आपको बहुत पसंद आएगा मुझे यकीन है मेरी तरह आप भी खुबसूरत यादें यहां से लेकर जाएंगे मुझे यहां से लेकर जाएंगे अब जीब खाना गेस्ट हाउस से अब हम रवाना हो रहा हैं, बहतरीन था यहां के होटर्स में यहां का रेस्टोरेंट और उसके अलावा आप यहां पर जो खाने खाते हैं, रात इस्टे करते हैं, बहुत ही आराम दे, बहुत अच्छे रूमें, हर किसम के रूमें जिसे आप चाहेंगे, तो अब हम रवाना होंगे, बहुत अच्छी आराम दे और सुकून के साथ रात ग झाल झाल झाल